find the number of non-zero terms in the expansion of 1 plus 3 root 2 x power n plus 1 minus 3 root 2 x power 9 तो सबसे पहले मैं दीखता हूँ 1 plus x power n की expansion क्या होती है तो यह होता है 1 plus nc1 x plus nc2 x square plus nc3 x cube up to ncn into x power n और 1 minus x power n की expansion क्या होगी तो मैं इस expansion में x की जगा minus x put कर दोंगा ठीक क्या हो जाएगा 1 ठीक है यह minus x put कर दोंगा तो मुझे क्या मिलेगा minus c1 x तो यहाँ मैं minus 1 put कर दोंगा मुझे क्या मिलेगा plus nc2 nc2 x square यह हो जाएगा minus nc3 x cube up to ठीक है तो इसका मैं कह सकता हूँ जो general term है इस expansion का वो क्या है minus 1 per power r ठीक है minus 1 per power r जो tr plus 1 होगा वो क्या होगा minus 1 per power r nc r ठीक है जहां r की values क्या क्या होगी 0,1,2 ठीक है up to n तक अब देखो अब मैं इन दोनों को add करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा 1 plus x per power n ठीक है और मैं इसे add करूँगा 1 minus x per power n से तो मुझे क्या मिलेगा मुझे मिलेगा देखो यह सारे terms cancel हो जाएंगे addition पे ठीक है तो सारे जो even place पे terms है ठीक है जो even place पे terms है जैसे second place पे second term है तो सारे even place वाले terms cancel हो जाएंगे जिनमें x का power odd है तो वह सारे terms cancel हो जाएंगे जिनमें x का power odd है तो यह दोनों भी cancel हो जाएं ठीक है तो यह क्या हो जाएगा twice of 1 plus nc2 क्या है यह nc2 x square plus nc4 x to the power 4 ठीक है इन दोनों का summation कुछ ऐसा आ जाएगा ओके अब मुझे क्या मुझे क्या इनका summation find out करना है तो यह क्या है 1 plus 3 root 2x पे power n 9 है ठीक है plus 1 minus 3 root 2x पे power 9 इसकी value क्या हो जाएगी यह हो जाएगी twice of 1 plus nc2 n की value क्या है 9 है ठीक है nc2 ठीक है into यहां x की value क्या जाएगी x की value आ जाएगी 3 root 2x है ठीक है 3 root 2x का whole square plus फिर क्या जाएगा nc4 मतलब 9c4 ओके x की value क्या है 3 root 2x पे power 4 ठीक है next time क्या हो जाएगा nc6 ठीक है 3 root 2x पे power 6 आ जाएगा और next time क्या होगा वो होगा nc8 3 root 2x पे power क्या जाएगा यहां पर 8 ठीक है तो मेरा expansion जो इसका है वो किस में बदल जाएगा इस वाले term में ठीक है twice of this expression तो यहां से मैं count करूँ तो मैं पास कितने terms है 1 2 3 4 5 तो यहां से मैं कह सकता हूँ there are five non zero terms this is my answer